Hello, welcome back to my channel preetidiaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी मॉर्निंग के दस बज रहे हैं, टप्पू स्कूल गया है और जीत भी ऑफिस चले गए। मैं कपड़ा धो रही हूँ बाथरूम में। कपड़ा मैं डेली जो भी कपड़ा रहता है मैं डेली ही वॉश कर देती हूँ, सिर्फ मेरा टप्पू और जीत इन लोग का मैं डेली ही साफ़ कर देती हूँ। सिर्फ बृहस्पतिवार को छोड़कर मैं डेली कपड़ा नहाने से पहले साफ़ कर देती हूँ। मैं बृहस्पतिवार को साफ़ नहीं करती हूँ, इसका पता नहीं बचपन से ऐसा है कि मेरी मम्मी भी नहीं साफ़ करती थी। उस दिन हम लोग ना साबुन लगाते हैं और ना ही सर्फ यूज करते हैं। यहाँ मैं कपड़ा बालकनी में ही डालूँगी क्योंकि जब थोड़े कपड़े रहते हैं मैं छत पर नहीं जाती हूँ। छत पर जब बहुत ज़्यादा जिस दिन बेड शीट कुछ ऐसा कपड़ा बहुत ज़्यादा कपड़ा रहता है तब मैं जाकर छत पर डालती हूँ, नहीं तो बालकनी में ही सूख जाते हैं कपड़ा। यहाँ मैंने रस्सी लगाया हुआ है, मैं यहीं कपड़ा डाल देती हूँ, अच्छे से सूख भी जाते हैं। अभी बरसात का भी मौसम है, छत पर डालने पर होता है कब बारिश आ जाए पता भी नहीं चलता, और यहाँ डालने के बाद रहता है कि हमेशा देखते रहते हैं तो पता भी चल जाता है। अब मैं जाऊँगी नहाने के लिए, सारा काम हो चुका है। उसके बाद मैं कुछ लंच के लिए खाना बनाऊंगी, वो आप लोग के साथ शेयर करूंगी। सोया पुलाव, तो आप लोग अब मेरे साथ मेरा वीडियो देखते रहिए। और देखिए यहाँ बरसात का मौसम जैसा है ना, पूरा लग रहा है कि कब बारिश हो जाएगी पता ही नहीं चलता है। आजकल तो जब तक बारिश शुरू हो जाती। मुझे तो बारिश का मौसम बहुत पसंद। कल तीज का नहाए खाए हो जाएगा, तो आज मुझे मार्केट भी जाना है, वहाँ से सामान लाना है कुछ पूजा के लिए। मैं सिर्फ पूजा कर लेती हूँ। पटना में तो बहुत अलग तरह से तीज मनाया जाता है, और मेरे यहाँ जहाँ मैं जहाँ मेरा मायके है, ससुराल है, वहाँ कुछ अलग तरीके से मनाया जाता है। तो सब जगह का रस्म रीति सब कुछ थोड़ा अलग होता ही है। तो यहाँ मैं नहा कर आ चुकी हूँ। मेरे बाल बहुत ही उलझ जाते हैं हमेशा, इधर से बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं क्योंकि मैं उनका जूड़ा बना लेती हूँ। काम करने के टाइम मुझे गर्मी लगती है किचन में, तो मैं हमेशा ऊपर में जूड़ा बना लेती हूँ, जिसके कारण मेरे बाल हमेशा ही उलझ जाते हैं और इधर से टूटने भी लगे हैं। तो सोच रही हूँ कोई हेयर मास्क लगाऊँ, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तीज के बाद मैं एक हेयर मास्क आप लोग को बताऊँगी जो कि मैं हमेशा से यूज करती आई हूँ। अभी कुछ दिनों से नहीं यूज कर पा रही हूँ, दो तीन महीने से, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि फिर से मैं करूँ क्योंकि इधर से मेरे बाल ड्राई हो रहे हैं और टूट भी रहे हैं।
तो आप लोग के साथ भी शेयर करूँगी। टप्पू स्कूल से दो बजे आएगा, तब तक मैं जा रही हूँ सोया पुलाव बनाने के लिए। एक बज चुका है, चलिए किचन में चलते हैं और मैं बनाऊँगी सोया पुलाव, जो कि बहुत टेस्टी और तुरंत बनकर तैयार हो जाता है। मेरे बाल अच्छे से सुलझ गए हैं। आप लोग को मेरा बाल कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और यहाँ मैं आ गई हूँ किचन में। सोया को, बीन को मैंने पानी में भिगो दिया, गर्म पानी में। अब इसे निचोड़ कर हम निकाल लेंगे और थोड़े से ऑयल में मैं इसे डालकर थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। आप चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं। तो सरसों तेल में मैंने जीरा डाल दिया, दालचीनी, लौंग, इलायची, हरी मिर्च और प्याज डालकर हल्का फ्राई करने के बाद टमाटर डाल दूँगी और थोड़े से सॉरी शिमला मिर्च डाल दूँगी। आप इसमें बीन्स, पत्ता गोभी गोभी, फूल गोभी कुछ भी डालकर बना सकते हैं। टेस्टी बनता है और झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है। चावल और सब्ज़ी सब एक साथ और सोयाबीन भी बहुत ही हेल्दी होता है। तो मैं मैं यहाँ मसाला डाल रही हूँ, जो कि गरम मसाला तो मैंने खड़ा ही डाल दिया था। तो सिर्फ मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, सब्ज़ी यहाँ मेरा फ्राई हो गया, मसाला सब्ज़ी दोनों साथ ही भुन गया है। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ सोयाबीन। सोयाबीन को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें चावल डाल दूँगी। दोपहर का टाइम है और मैं सिर्फ मैं अपने लिए ही बना रही हूँ। टप्पू के लिए मैंने मूंग दाल का खिचड़ी बनाया है, जो मैं कभी आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि अपने बच्चों को किस तरह से खिचड़ी मूंग दाल का बना के दे, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है और हेल्दी भी होता है और बच्चे खाते भी हैं बड़े अच्छे से। तो मैं कभी ज़रूर शेयर करूँगी। अभी आप लोग के साथ मैं सोया पुलाव शेयर कर रही हूँ, तो इसे ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और साथ में मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नोटिफिकेशन मिले इसके लिए आपको बेल बजानी पड़ेगी। तो अभी खाना खा लिया था मैं, टप्पू को लेकर आने के बाद उसे सुला दिया। अभी शाम के साढ़े चार बज चुके हैं, सारे कपड़े सूख गए मेरे। यहाँ मैं उसको फोल्ड करके रख रही हूँ। फोल्ड करके रखने के बाद मैं टप्पू के लिए कुछ नाश्ता बनाऊंगी। अभी तो मैंने उसे दूध दे दिया है, उसके बाद शाम में मैं कुछ उसके लिए नाश्ता बना दूंगी। मैं उसके लिए बनाऊंगी सूजी का चीला। मैं हमेशा चाहती हूँ कि बच्चे को हेल्दी चीज़ ही खाए। उसके खाने में हमेशा दही, सलाद ये सब भी हमेशा उसको देती रहती हूँ, क्योंकि बच्चे जो हैं बाहरी खाना खाना ज़्यादा चाहते हैं और घर का खाना नहीं पसंद करते। तो ऐसा नहीं है टप्पू के साथ मैं उसे बाहर का खाना नहीं दे।
शाम के टाइम में मैं उसे चीला बनाकर दे देती हूँ, कभी बेसन का, कभी सूजी का और साथ में दूध दे देती हूँ तो उसको अच्छा भी लगता है और आराम से खा लेता है। अभी शाम हो चुका है, शाम के साढ़े सात बज रहे हैं, मैं देख रही हूँ टीवी और साथ में मैं अपना फेवरेट करेला जो मैं आज भुजिया बनाऊँगी अभी उसको काट रही हूँ। करेला मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे चाहे उसकी सब्ज़ी हो, करेला का भरवा हो, भुजिया हो, कुछ भी दे दो, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जीत नहीं खाते हैं, वो बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। टप्पू को मैं कोशिश करती हूँ खिलाने का और उसको मैं खिलाती हूँ, मैं खुद से उसको खिलाती हूँ। वो कहता तो है कि मम्मा मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, नहीं लग रहा है, लेकिन मैं उसे कहती हूँ कि ये बहुत ही अच्छा चीज़ होता है और उसको थोड़ा थोड़ा आदत डाल रही हूँ। खिलाते रहती हूँ। जब भी मैं बनाती हूँ तो उसको भी थोड़ा ज़रूर खिलाती हूँ ताकि वो सब कुछ खाए। बच्चे अगर सब कुछ खाते हैं तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो उसे बचपन से ये आदत सिखाना चाहिए, आदत लगाना चाहिए कि सब कुछ खाए। अगर बच्चे आपको कहते हैं कि मम्मा मुझे ये चीज़ नहीं खाना, मुझे नहीं पसंद है, तो आपको चाहिए कि आप जो चीज़ उसका फेवरेट हो तो वो बोलकर आप बोलिए कि अगर जो तुम ये खा लोगे तो मैं तुमको अभी बाहर घुमाने ले जाऊँगी, या कुछ ऐसा बोलिए कि मैं तुमको कुछ देर के लिए फ़ोन दे दूँगी। गलत चीज़ें हमेशा नहीं, लेकिन कभी कभार बच्चे के लिए करना पड़ता है उनके आदत डलवाने के लिए। बच्चे होते हैं ना, वो करेला, लौकी, इन सब चीज़ों से भागते हैं, लेकिन ये सब चीज़ हमारे सेहत के लिए, बच्चे के सेहत के लिए, ग्रो के लिए, और उन्हें उन्हें तो और ज़्यादा एकदम पौष्टिक खाना चाहिए बच्चे को, जिसमें कि हरा सब्ज़ी ज़रूर देने चाहिए एवरी डे, और दूध तो शामिल होने चाहिए। कोई एक फल भी हमेशा मैं कोशिश करती हूँ कि मैं उसको सुबह तो फल ही, बचपन से आदत रहेगा खाने का तो वो जब धीरे धीरे बड़े होंगे तो वो खाएंगे। वो कभी ये चीज़ नहीं बोलेंगे कि मैं नहीं खाऊंगा, वो हर चीज़ खाना चाहिए। तो अभी मैं बनाऊंगी बस जीत के लिए कोई और सब्ज़ी बनानी है मुझे और रोटी बनाना है, बस यही रात मुझे बनाना है। तो चलिए किचन में। आप लोग भी ठीक ऐसे ही बनाते होंगे। मैं प्याज को पहले नहीं डालती हूँ, करेला के साथ ही डाल देती हूँ तो वो अच्छे से भूनकर मिक्स हो जाता है। और जब मैं दूसरे चीज़ का ये भुजिया बनाती हूँ तो मैं पहले प्याज फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद डालती हूँ। लेकिन करेला में इसीलिए डालती हूँ कि करेला बहुत ज़्यादा कड़वा होता है और प्याज जब इसके साथ गलता है, बनता है भुजिया तो बहुत ही अच्छा बनता है। तो मेरा देखिए यहाँ करेला का भुजिया, रोटी और ये सब्जी है, पनीर भुर्जी है। दूध को मैंने फाड़ा था और उससे बनाया। आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब। जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं उन्हें बहुत बहुत।